नमस्कार दोस्तों मैं मनुश्वर्म रोयल अकैडवी में आप सभी लोगों का स्वाध अगत करता हूं और ये मद्द प्रदेश के साथ थजार कोशन की सीरीज है और 236 से पहले वाले कोशन हम डिसकास कर चुके हैं और हमें स्टार्ट करना है 237 से कुछ देखिए पहला कोश आपका चिंद बाड़ा निम्लिकत में क्या मद्द प्रदेश का मंडल नहीं है उज्जेन इंदौर जवलपुर चिंद बाड़ा निम्लिकत में से क्या मद्द प्रदेश का मंडल नहीं है उज्जेन इंदौर जवलपुर चिंद बाड़ा तो मंडल क्या नहीं है तो आपक मंडल है और ये मंडल नहीं है करके रेखा मद्द प्रदेश के किस जिले से नहीं गुजरती है आप से ने मंसौर उज्यन रतलाम बिदीसा तो करके रेखा जो है मद्द प्रदेश के मंसौर से नहीं गुजरती है हर्दौल की मनोती मद्द प्रदेश के किस छेत्र में या किस छेत्र का लोक गीत है हर्दौल की मनोती मद्द प्रदेश के किस छेत्र में गाई जाती है तो इसका अंसर है आपका आपसन है बुनेलखंड, बगेलखंड, मालवा और निमाड मद्ध्य प्रद्रेस में All India रेडियू के कितने एक डिली में एक यहाँ पर All India रेडियू की किस सेर में है तो देख पाल इंदनाव छटरपुर गौलीचे नौप dalla यहाँ करीजिया, रेडियो, सेबा, मद्द प्रदेश के से लिए शुरु हुई ? और इंडिया रेडियो, सेबा, मद्बद प्रदेश के से किस न वद्ध प्रंगर में शुरु खुई तो गोईल, भुपाल, इंद और, उज्जन, यह समज़ते होुद व्लेकिन पहली बार सुरुफ कहां होई यह कोशिट थोड़ा सा ये है आप पहली बार कहां होई यह समझेग तो पहली बार हुई थे आपकी इंदार मैं कोशन थोड़ा सा चेंज है और इंडिया रेडियो सेवा मद्धिप्र देश के किस नगर से शुरु हुई मतलब प्रारंप पहली बार कहां से हुआ था तो इसका आंजर है आपका इंदौर आगला है उत्तरप्रदेश और मद्धिप्रदेश का सहिव्यक्त प्रोजेक्ट कौन सा है उत्तर प्रदेश और मद्ध्र प्रदेश का संयोक्त प्रोजेक्ट कौन सा है आपके option है राजगाट, माता टीला, वन्सागर इनमें से कोई नहीं तो इसका अंगर है आपका राजगाट उत्तर प्रदेश और मद्ध प्रदेश का संयक्त प्रोजेक्ट राजगाट है जो बैतवा नदी पर है यह आपका अगला कोश्चन मद्ध प्रदेश उर्जा छेत्र में जल्ब द्यूत का कुल कितना हिस्सा है तो आपका अंसर है 917.5 मेगा वाट सबलल कर्द प्रदेश के किस जल्ब में है आपसे ने मुरेना कच्चवार राजपूतों की राजधानी सिहौनिया मद्ध प्रदेश के किस जल्ब में है तो कच्वा राजपुतों की जो राजधानी सिहोनिया था वो मत्यप्रदेश की किस जिले में हैं आपसन है मुरेना सियोपुर छतरपुर और भिंड तो इसका अंसर है आपका मुरेना और आप अतिरिक जान का ही समझे सिहोनिया कच्वा राजपुतों की राजधानी थी यह मत्यप्रदेश की मुरेना जिले में हैं कच्वा अबंस की स्थापना 1115 से 1135 तक राज़ करने वाले राजा कीरती राज ने की थी मत्यप्रदेश में आई आई टी और आई आई एम किस सहर में हैं मत्यप्रदेश में आई आई टी और आई आई एम किस सहर में हैं तो इसका आंसर है आपका इंदौर मत्यप्रदेश में कितने केंद्री विश्विध्ध्याला हैं तो मत्यप्रदेश में दो केंद्री विश विद्ध्यालाए अनोपूर तो मद्द प्रदेश में दो केंजिमिस विद्ध्याला हैं भरतरी लोग गीत मद्द प्रदेश के किस छेत्र का गीत है कोशन है भरतरी लोग गीत मद्द प्रदेश के किस छेत्र का गीत है तो भरतरी जो है वो आपका मालवा छेत्र का लोग गी है अगला कोशन है मद्ध प्रदिश का राज किये ब्रक्ष कौन सा है तो बर्गत जो बर्गत का जो पेड़ है वो मद्ध प्रदिश का राज की ब्रक्ष है जो कि इनली सुख्या से मद्ध प्रदिश का राज की ये पेड़ चुना गया राखी की चुनोती की रचेता कौन थी? जिसका अंसर है सुभद्रा कुमारी चौहान अमजद अली खान मद्द प्रदेश के किस छेत्र से है तो अमजद अली खान मद्द प्रदेश के किस छेत्र से है तो ये गौलियर से है ये प्रिसिद सरोद बादक थी जिनका जनम 9 अक्टूमबर 1945 को हुआ था सफेद बागों की भूमी मद्द प्रदेश के किस जिले को कहा जाता है कुनो बन्न जीव अभ्यरन मद्द प्रदेश के किस जिले में है कुनो बन्न जीव अभ्यरन मद्द प्रदेश के स्योपुर जिले में है बागों की संख्या के आधार पर मद्द प्रदेश का भारत में कौन सा इस्थान है तो बागों की संख्या के आधार पर मद्द प्रदेश का भारत में तीसरा इस्थान है पूछा जाता है ये पहला इस्थान किसका है तो पहला इस्थान है करनातक का और दूसरा किसका है उत्तरा खंड का तीसरा किसका है मद्धिप्रदेश का बिरहा और बिदेशिया नामगायन का तरीका मद्धिप्रदेश के किस छित्र में है तो बिरहा और बिदेशिया मद्ध्रदेश के कि छित में गाया जाता है बगेल खंड में गाया जाता है गौडवाना छेत्र मद्ध्रदेश के कि छित्र में पड़ता है तो गौडवाना छेत्र मद्ध्रदेश के डक्चन और देखिए ओप्षए नहीं दक्षिन पूरम्धप्रदेस दक्षिन पस्च 속ने मड्ल प्रदेस उत्तर पसिनाले प्रदेस तो गॉअभदवर्ण है सिंगा और दालू जी मद्द प्रदेश के किस छित्र का लोग गीत है सिंगा और दालू जी मद्द प्रदेश के नीमत छित्र का लोग गीत है अगला कोर्शन थे हैं चोकरिया चोकरिया फाग मद्य प्र dinero के किस चितर का संगीत है तो चोकरिया फाग जो है मत्य प्र डिस के बुनेल खंड का है मद्य प्रदेस का सबसे चोटा अब्यारन कौन सा है तो रात अवला मंडल बन् أن YOU have मद्यप्रदेश का सबसे छोटा बने जीव अब्यरन है इसकी स्थापना उन्नीस तुन नवासी में हुई थी है इंदर जिले से जिले में है यह पांच बर किलो मीटर में फैला हुआ है मद्यप्रदेश की किस नदी को अपनी मिट्टी और नाली का छरन करने के लिए जाना जाता है जो कि प्रमुक पर्यावरनिये आपदाओं का कारण बनता है तो यह मद्यप्रदेश की है बिना और रिफाइनरी मद्यप्रदेश के किस जिले में है बीना और रिफाइनरी मद्यप्रदेश के सागर में है बीना क्या है बीना अगला कोशन फिर है बीना और रि स्थापने का वहीं दोज्जार ग्याराम हैं कौन सा जला मद्ध प्रदेश का चेरा पूंजी कहा जाता है चेरा पूंजी एक ऐसी जगह है जो भारत का यह एक जगह है जहां पर सबसे ज्यादा बर्सा होती है तो ऐसी एक जगह मद्ध प्रदेश में है जो है अली राजपु दुरूपद केंद्र मद्द प्रदेश के किस इस्थान पर है दुरूपद केंद्र मद्द प्रदेश के भोपाल इस्थान में है भगोरिया नत किस जंजाती से संबंदित है तो भगोरिया नत भील जंजाती से संबंदित है अहीरे लोकनत किस जंजाती से संबंदित है अहीरे जो लोकनत है वो भारिया जंजाती संबंदित है सत खंडा महल किस जिले में है तो सत खंडा जो महल है वो दतिया जिले में है इसे राजा बीर सिंग देओ ने बनवाया था छेत फल की दरश्टी से मद्ध प्रदिस का सबसे छोटा जिला कौन सा है छितफल की दिरश्टी से मद्द प्रदेश का सबसे छोटा जिला दतिया है मद्द प्रदेश बिदान सवा के पहले स्पीकर कौन थे मद्द प्रदेश बिदान सवा के पहले स्पीकर पंडित कुंजी लाल दुवे थे मद्धि प्रदेश के मुहम्मद समीर दाद किस खेल के खिलाडी थे मद्धि प्रदेश के मुहम्मद समीर दाद होकी के प्लेयर थे काली दास समारो कहा मनाया जाता है तो काली दास समारो उज्यन मनाया जाता है मद्द प्रदेश की कौन सी नदी पश्चिम के और नहीं बहती आफसान है माही, तापती, नरदा और चंबल मद्द प्रदेश कौन सी नदी पश्चिम के और नहीं बहती तो चंबल नदी पश्चिम के और नहीं बहती बागी नदी पश्चिम के और बहती है प्रिसिद्ध HVJ gas pipeline के लिए कम प्रेशर इस्षेशन मद्द प्रदेश की किस जिले में है तो यह जाबुआ और गुना में है HVJ gas pipeline कम प्रेशर किस मद्द प्रदेश के लेखग ने बिकलांग स्रद्धा का दौर के लिए साहित अकादि प्रुसकार जीता ठुटरता हुआ गरतंTw के लिए का कौन है घुटरता हुआ गरतंद्र के लिए का हरी संकर प्रदेश है मद्द प्रदेश में किसने पार्लियाबेंट आबार्ड नहीं जीता अफसेन सिवरा सिंग चोहान अटल बहारी बाचमी सुसमा तो सुराज और अरजोन सिंग तो अभी तक सिवरा सिंग चोहान को पार्लिय मेंट आपॉड नहीं दिया गया पुष्व की अभीलासा के लेखक कौन है पुष्व की अभीलासा के लेखक माखनलाल चतुरवेदी है इन्होंने बहुत सारी रचना की है आप एक बार इनकी देखिया अच्छे से रचना मद्य प्रदेश का सबसे उचा बांध कौन सा है तो मद्य प्रदेश का सबसे उचा बांध इंदरा सागर बांध है कुमार गंधर्व पुरुष्कार किस चेतर से सम्मंदित है तो कुमार गंधर्व पुरुष्कार जो की संगीत के चेतर से है और कुमार गंधर्व भी संग मंदिर है जो कि विदीशा जिले में पढ़ता है और असोग नगर से 35 किलो मेटर दूर है और याद रहे असोग नगर भी एक जिला है बिदीशा का प्राची नाम क्या है भागवत धर्म से संबंदित हैलियो डोरस का गडर इस्तंब किस स्थान पर इस्तित है तो भागवत धर्म से संबंदित हैलियो डोरस का गडर इस्तंब बिदीशा में है परमारबंस का परमारबंस कालीन नील कंडिश्वर मंदर कहां परिस्तित है तो परमारबंस का जो नील कंडिश्वर मंदर है वो आपका उदयपुर जो की विदीशा वाला उदयपुर है नागी रायस्थान वाला उदयपुर और जो की विदीशा जिले की एक तैसील गंजव के दूर है कि यह परमारबंस का ली नीर कंडिशर मंदिर है कि मुगावली की खुली के अंतरगत आती है तो असोक नंगर की रोम श्राकन अनगर इख व्हीं कि इसिफ्श्ट्र यह यहां अश्तित है ट्रेक्टर प्रेस्टिक्ट की सबसे बड़ी तासील कौन सी है छेत्रपल की द्रश्टि सबसे बड़ी तैसिल अजय गड है कि यही राज में जां डिंप यान्ति से फेल पाए जाते हैं और सी पढ़ार का है बुद्लखंट और को से पथार का है अजय के हında करण सिक साइंस का पर है तो फोरेंट सिक साइंस लेवरेटरी सागर में है्म करतार का इसे यह तो यह फैया है कैमुर कटनी में है कैमूर है एक जिगह में है मूर्तिकला के लिए प्रिशिद्ध एम आर फ़ल के स्टूडियो मूर्तिकला के लिए जो प्रिशिद्ध एम आर फ़ल के स्टूडियो है वो कहां है तो जो मूर्तिकला के लिए प्रिशिद्ध एम आर फ़ल के स्टूडियो है वो धार में अगला है महिस्वर में गौडवाना के राजा दलपसिंग से हुआ था तो रानी दुर्गाबती का विवा गौडवाना के राजा दलपसिंग से हुआ था मांडू का प्राचिन नाम क्या था तो मांडू का प्राचिन नाम साधियाबाद था घाटी गाव बनने जीव अब्भेरन कहां इस्तित है तो घाटी गाव बनने जीव अब्भेरन को आलियर में इस्तित है और हम पहुच गए हैं 300 पर तो आपको भारत की जितनी भी रेल्वे जौन हैं वहिसे तो आपका भूपाल और जवलपूर किस रेल्वे जौन के उंत्रगत आता है तो यहां आपके 300 कोज्च पूरे हुए बागी वीडियो में डिसकस करेंगे अगर आपके कि अगर आपको हमारी मेनत पसंद आती है तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो सांजा कीजिए शेयर कीजिए और साथ ही आप हमें बता सकते हैं कि यह कैसी सीरीज है इसमें किसी प्रकार कोई सुधार करना हो तो आप बता सकते हैं धन्यवाद बाकी के हम कोशन बने हुए हैं हम अगली वीडियो में डिसकस करेंगे